आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और लाजवाब रेसिपी। इस टाइम सभी के घर मेहमान आए हुए हैं तो उनको ये वाली रेसिपी ज़रूर बना के खिलाएं। इसके लिए हमने aloo को उबाल लिया था, इनको कद्दूकस कर लिया है, इसमें नमक ऐड किया है, हरा धनिया और हरी मिर्च ऐड किया है, लाल नमक सॉरी लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर ऐड किया है। एक टेबल स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे, साथ ही थोड़ी सी हींग भी ऐड करेंगे क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इन सारी चीज़ों को ऐड करके थोड़ा सा इसमें अमचूर पाउडर ऐड करेंगे, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा हो जाता है, इसलिए इसको भी ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसका एक बढ़िया सा हमको मसाला बनाकर रेडी कर लेना है। और ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है और सभी को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। एक बार मेरी इस तरह से आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए हमारा बढ़िया मसाला बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बनाएंगे। और ये देखिए हमने कुछ मसाला इसमें से हटा दिया है और ये हमने इस तरह से बॉल बना लेनी है। हमको हाथ से दबाते हुए जैसे हम लड्डू बनाते हैं सेम उसी तरह से हमें बॉल बना लेनी और दूसरे हाथ से इस तरह से फ्लैट कर देनी है। जैसे हम टिक्की का शेप देते हैं सेम उसी तरह से हमको बना लेनी है सारी। बस हमने सारी बना के इसी तरह से रख ली है। अब हमने यहाँ एक बाउल लिया है, उसमें एक कप बेसन ऐड किया है और साथ ही एक और कप बेसन ऐड करेंगे। टोटल हमने दो कप बेसन का यूज़ किया है। आप जिस क्वांटिटी में बना रहे हैं उस हिसाब से आप बेसन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए फिर हमने यहाँ नमक ऐड किया है, हींग ऐड किया है और साथ ही साथ लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। अगर आप या आपके बच्चे तीखा कम पसंद करते हैं या आप लाल मिर्च पाउडर नहीं खाना चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और आधा टेबल स्पून हल्दी ऐड की है, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो हमने मसाले ऐड किए हैं ये पूरे बेसन में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक घोल तैयार करना है और इस तरह से बढ़िया से मिक्स करेंगे ताकि कोई भी इसमें लम्स ना हो, कोई भी गुठलियाँ ना रहे। इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते रहना और इसका बढ़िया स्मूथ बैटर बना लेना है। ये देखिए हमारा बैटर बनकर रेडी हो गया है। ना ही बहुत पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा थिक है, बस हमें इस तरह का बैटर बना लेना है। और ये देखिए बिल्कुल इस तरह का बैटर बनाना है। और जो हमने टिक्कियाँ जैसी बनाई थी उनको हम इस बेसन में ऐड करेंगे। अगर आप हाथ को डिप नहीं करना चाहते तो आप इस जगह पे एक चम्मच का भी इस्तेमाल कर लें। और इस तरह से सारी टिक्की हमें फ्राई कर लेनी है। हमने ऑयल गरम होने रख दिया था पहले से ही, तो हमारा ऑयल परफेक्ट गरम हो गया है। अब उसमें हम सारी टिक्कियाँ इसी तरह से ऐड कर देंगे।
और ये देखिए अच्छी तरह से हमारी टिक्कियाँ एक तरफ से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इनको उलट पलट कर दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। और ये थोड़ी सी चिपक गई हैं तो इनको हल्का सा इस तरह से प्रेस करेंगे और ये निकल जाती हैं। और ये देखिए ऐसे हम उठा रहे हैं तो सारी टिक्कियाँ निकल जा रही हैं। और ये बहुत ही अच्छा हमारी aloo tikki बनकर, aloo tikki बड़ा बनकर तैयार हो गई है। और ये देखिए इनको उलट पलट कर दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और अब बढ़िया से फ्राई हो जाए। और ये देखिए हमारी टिक्कियाँ सारी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। ये देखिए बढ़िया तरह से फ्राई हो गई है। हमने सारी निकाल लेनी है और सेम उसी प्रोसेस से हमें जो भी और भी बनाई थी उनको भी फ्राई कर लेना है। और मेरी सारी टिक्कियाँ फ्राई हो गई हैं। अब इनको हम सर्व करते हैं। ये देखिए लग रही है ना एकदम टेस्टी। अब जब भी कोई मेहमान आए तो आप उनको बिल्कुल ये अलग और नया नाश्ता बनाकर खिलाइए, सभी खुश हो जाएंगे और बनाने में भी बहुत ही सिंपल है। और ये देखिए लाजवाब nasta recipe बनकर रेडी है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.